आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि dream11 पे ओडीआई मैचों में हम लोग जीएल का टीम हम किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं, वो चीज़ आपको सारा जानकारी मिलने वाला है। तो इस वीडियो में अंत तक देखिएगा, बिना स्किप किए हुए देखिएगा। और आपको ये भी बताएंगे कि हम लोग किस तरह से ओडीआई मैचों में जीएल टीम बना सकते हैं और किस मैच में हमें जीएल टीम खेलना चाहिए, वो सारा कुछ प्रोसेस मैं बताऊंगा। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, बिना स्किप किए हुए देखिएगा। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो देखने के बाद अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर से जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। उसके लिए चलना होगा हमें अपने मोबाइल स्क्रीन पर, आपको बजाबते में पूरा प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। अब बिना स्किप किए हुए देखिएगा, अगर स्किप करना है तो अभी वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए सीधा सीधे हम चलते हैं आपको dream11 में लेकर के, वहाँ पे सारा कुछ हम आपको प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे हमें किस तरीके से टीम बनाना है, किस तरीके से टीम नहीं बनाना है। तो चलिए हम आ गए हैं, इंडिया अफगानिस्तान का मैच होने वाला है 21 घंटे बाद। उसमें हम आपको एक डेमो टीम बना के दिखाएंगे कि आखिर हमें ओडीआई मैचों में किस तरह से जीएल टीम बनाना चाहिए। तो सबसे पहला बात है कि कोई भी मैच में जीएल टीम बनाने से पहले हमें उसका कमजोरी पता करना होगा। जैसे कहने का मतलब ये है कि इंडिया और अफगानिस्तान में, इंडिया और अफगानिस्तान का टीम में दोनों में से कमज़ोर कौन है और मजबूत कौन है, ये चीज़ हमको पता करना होगा पहले। तो जैसा कि आप लोग सभी लोग जानते हैं, हम भी जानते हैं कि इंडिया अफगानिस्तान से बहुत ज़्यादा मजबूत है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या करना होगा, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको करना है ये कि सात चार का कॉम्बिनेशन आपको तैयार करना है। मतलब है कि जो मजबूत टीम है उसके टीम से आपको सात प्लेयर लेना है और जो वीक है उसके आपको चार प्लेयर लेना है। लेकिन कौन कौन प्लेयर लेना है वो चीज़ आगे आपको वीडियो में पता चलेगा। तो चलिए सिंपली हम क्रिएट टीम पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आपको चार ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। बैटिंग सेक्शन में आपको विकेट कीपर आ जाता है, बैट्समैन है, ऑलराउंडर सेक्शन है, उसके बाद बॉलर सेक्शन है। तो चार सेक्शन यहाँ देखने के लिए मिल जाता है। अब यहाँ पे बात है कि हम किस तरीक़ा से जीएल टीम बनाएंगे ओडीआई मैचों का, तो उसको आपको ध्यान से देखना होगा। पहला पॉइंट हमने आपको बता दिया क्या कि पहले कमज़ोर और स्ट्रॉन्ग को पता कर लेना है कि कौन कमज़ोर है और कौन मजबूत है, ठीक है, ये चीज़ हो गया। उसके बाद आपको ये पता करना है कि जो कौन सा टीम आपको मैच जीतने वाला है। तो स्वाभाविक है कि जो मजबूत टीम होगा वो मैच जीतेगी। तो जो मैच जीतने वाला होगा तो उसका हमें क्या करना है, दोनों ओपनर को ले लेना है पहला नंबर, ठीक है, पहला नंबर दोनों ओपनर को ले लेना है। दूसरा नंबर ये करना है कि आपको third first down sorry first down और सेकंड डाउन जो बैट्समैन आते हैं उसको आपको ड्रॉप करके चलना है। कारण ये है कि जब आप जान रहे हैं कि कमज़ोर टीम है तो विकेट गिरा नहीं सकेगी और जो स्ट्रॉन्ग है वो जल्दी आउट होगा नहीं, तो फर्स्ट डाउन या सेकंड डाउन या मिडिल ऑर्डर कह लीजिए तो उसका बैटिंग आने का चांस कम होता है, ठीक है। आएगा भी तो जल्दी आउट होने का चांस ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर हमने क्या बता दिया कि जो भी टीम है पहले वो दोनों ओपनर को ले लेंगे जो स्ट्रॉन्ग टीम है, और जो उसका बॉलिंग सेक्शन से जो अपोनेंट टीम है तो उसका क्या करना है, जो पहले बॉलिंग करता है उसको बॉलर को एकदम नहीं लेना है, क्योंकि आप जान रहे हैं कि अगर ओपनर दोनों लिए हैं तो इसका मतलब है कि बॉलर जो है अच्छा खासा पिटाई होगा बॉलर का। तो इस स्थिति में आपको बॉलर को नहीं लेना है, आपको कौन सा बॉलर को लेना है वो भी मैं बताऊंगा, अंत तक बने रहिएगा इस वीडियो में। तो अब बात आता है कि सेकंड टीम का जो बैट्समैन है, ठीक है, तो उसको हमको किस तरीका लेना होगा। तो पहले हम ले लेते हैं जो मजबूत टीम है उसका। तो मजबूत टीम में देख लीजिए लोकेश राहुल, लोकेश राहुल को हम क्लिक करते हैं तो लोकेश राहुल को हम रख लेते हैं। उसके बाद आ जाते हैं आपका जैसे ओपनिंग जो कर रहा है, तो ओपनिंग मान के चलते हैं रोहित शर्मा हो गया और लोकेश राहुल, तो ये दोनों फिक्स हो गया। उसके बाद आप मान सकते हैं कि विराट कोहली है, ठीक है। तो विराट कोहली का देख लीजिए परफॉर्मेंस। विराट कोहली इससे पहले भी हमने एक वीडियो बनाया है कि हाई पॉइंट जो भी देता है उस खिलाड़ी पे आप रिस्क ले सकते हैं ड्रॉप करने का, ठीक है। तो विराट कोहली एक ऐसे प्लेयर हैं जो लगातार परफॉर्मेंस दे सकते हैं, तो इसलिए हम इन्हें ड्रॉप नहीं करेंगे। तो आपको बता दिया कि फर्स्ट डाउन और सेकंड डाउन को नहीं लेना है, तो यहाँ पर ये आपका दोनों ओपनर हो गया। उसके बाद क्या करना है, अब देखना है कि हमें मिडिल ऑर्डर में कौन कौन से बैट्समैन आते हैं। तो मिडिल ऑर्डर को छोड़ के आगे बढ़ेंगे, जैसे कि चौथा नंबर और पाँचवा नंबर पर कौन आता है, तो श्रेयस अय्यर चौथे नंबर पर आते हैं। उसके बाद आप ऑलराउंडर सेक्शन हार्दिक पांड्या हो गया, जडेजा हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर हो गया कि इंडिया के तरफ से ये पांच बैट्समैन निकल के आ गए हैं, तो पांच बैट्समैन हो गए हैं। और बॉलिंग सेक्शन से ले लेते हैं इंडिया का जो मजबूत है आपका जसप्रीत बुमराह, उसके बाद कुलदीप यादव, ठीक है। तो ये हमारा हो गया इंडिया के तरफ से सात हो गया। अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि चार को लेना है किधर से, अपोनेंट का टीम से। तो अपोनेंट का टीम में कौन कौन सा खिलाड़ी को लेना है ये चीज़ समझ लीजिए। अपोनेंट की टीम से आप बॉलिंग सेक्शन से ज़्यादातर कोशिश कीजिए, अगर नहीं लीजिए तो ज़्यादा अच्छा ऑलराउंडर सेक्शन से ले सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में जो क्वालिटी स्पिनर हो या फिर बॉलर हो उसको आप रख सकते हैं। जैसे में आप देख लीजिए आपका राशिद खान है जो अपोनेंट का टीम से है, तो काफ़ी अच्छा बॉलिंग करते हैं, इसलिए आप इनको रख सकते हैं, एक आध बॉलर रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। उसके बाद आ जाइए ऑलराउंडर सेक्शन से, तो ऑलराउंडर सेक्शन में आपका मोहम्मद नबी है जो कि उधर से बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा बैटिंग बॉलिंग करते हैं, तो आपको बैटिंग और बॉलिंग से दोनों से पॉइंट दे देंगे ये। उसके बाद रह गया आपका बैटिंग सेक्शन में देख लेते हैं, तो बैटिंग सेक्शन में आप देखिए यहाँ पर जो भी तीन चार बैट्समैन हैं कौन खेलने वाले, उसको देखिए आई जदरान, जो आई जदरान है आपका उनके टीम से ले लीजिएगा, क्योंकि बॉलिंग तो करेंगे ये नहीं, तो आपको रन बना के दे सकते हैं, बीस तीस पचास में कुछ भी बना के दे सकते हैं, तो इनको आपको लेना ही है, क्योंकि चार को तो कम से कम लेना ही है आपको दूसरे अपोनेंट का टीम से। उसके बाद गुरबाज को ले लेते हैं। अब यहाँ हो गया कि एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, जो अपोनेंट का टीम है वहाँ पर दोनों ओपनर में से किसी एक ही ओपनर को लेना है। तो मान के चलिए ओपनर में गुरबाज आते हैं, उसके बाद आपका कौन है एक, मान के चलिए बता देते हैं आपको समझाने के लिए, जदरान आते हैं, तो आपको इन दोनों में से किसी एक के साथ जाना होगा, ठीक है। मान के चलिए आप आई जदरान को ड्रॉप कर सकते हैं, उनके जगह पर नजबुल्ला जदरान को ले सकते हैं, क्योंकि दोनों ओपनर में से किसी एक ओपनर को आपको ड्रॉप करना ही होगा। अगर नहीं ड्रॉप कीजिएगा तो आपको पता है कि दोनों में से एक आउट होगा, आपका टीम में रहेगा तो आपका लॉस होगा, ठीक है। तो इस चीज़ से आपको बचना है। अब आते हैं कि हम लोग यहाँ तक तो टीम क्रिएट कर लिए हैं, अब ये चीज़ हमको गौर करना होगा कि इसमें हमारे टीम में कितना कम परसेंटेज वाला खिलाड़ी है, ये चीज़ भी हमको गौर करना होगा। तो मिनिमम तीन से चार आपको लेना ही होगा, मतलब कि पचास से नीचे का, ठीक है। तो वो चीज़ देख लेते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे तो नहीं है, इधर देखिए श्रेयस अय्यर हो गया एक, उसके बाद आपका देख लेते हैं जदरान हो, सॉरी नजबुल्ला जदरान है। उसके बाद यहाँ पे देख लेते हैं आपका और कोई जो कि नहीं है। एक आप जो देख रहे हैं ओमर जाई हैं, उनको ट्राई कर सकते हैं अगर ये खेलते हैं तो। मैं डेमो के लिए बता रहा हूँ कि आपको पचास के अंदर ये भी आते हैं। उसके बाद और देख लेते हैं, यहाँ पर देखिए एफ फारूकी जो है वो भी पचास के अंदर ही आते हैं। तो ये सब प्लेयर को आपको मतलब जीएल में ट्राई करना हो खास करके। मैं आपको ये डेमो के लिए बताया हूँ, तो इसमें आप देख लीजिए सभी लगभग आपका होगा कि 50 से ऊपर परसेंटेज का ही होगा, ठीक है। तो 50 अगर जीएल खेल रहे हैं तो एक दो प्लेयर ऐसा होगा जिसको आपको ड्रॉप करना होगा। ड्रॉप किसको कर सकते हैं तो वो भी मैं बता देता हूँ आपको। जैसे लोकेश राहुल को देख लेते हैं, इसका पीछे का मैच, तो ये देखिए 125 पॉइंट दिए हैं, तो 125 पॉइंट दिए हैं तो इनको आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि आप 99 बार देखेंगे, मतलब 100% में आप 99 बार ऐसा होता है कि आपका 100 प्लस पॉइंट कोई भी दिया dream11 team में तो वो अगला मैच फ्लॉप होता है। तो लोकेश राहुल पॉइंट दिए हैं तो आप उम्मीद कर सकते हैं अगर फ्लॉप अगर दो चार टीम बनाते हैं तो एक टीम इनको ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। उसके बाद रह गया कि आप विराट कोहली, तो विराट कोहली एक ऐसे बैट्समैन है जो लगातार परफॉर्मेंस कर सकते हैं, बट ये नहीं होगा कि लगातार आपको 100 पॉइंट से ज़्यादा देंगे, ठीक है। आपका मान के चलिए 115 दिया है उसमें तो आपको 40 पॉइंट 50 पॉइंट दे सकते हैं, तो उसके लिए आप इनको रख सकते हैं, या फिर आप ड्रॉप करने का भी रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि आपको बताया था कि 100 प्लस पॉइंट जिसका भी होगा उसको आप ड्रॉप करने का रिस्क लेता है। आप जो ड्रॉप करने का रिस्क लेता है वही ग्रैंड लीग विन करता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आना चाहिए। उसके बाद आ गया, चलिए इतना सारा कुछ होने के बाद हम कैप्टन वाइस कैप्टन देख लेते हैं। तो कैप्टन वाइस कैप्टन आपको किसको चूज़ करना होगा, तो कैप्टन वाइस कैप्टन आपको चूज़ करना होगा कि जो टीम मजबूत है और जो विन करने वाले, तो उसका बैटिंग सेक्शन से आप कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। जैसे में आप देख सकते हैं कैप्टन के लिए रोहित शर्मा को ले सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि दोनों ओपनर है और दोनों आउट जल्दी नहीं होंगे, तो उनको ले सकते हैं। अपोनेंट का टीम से आप ये कर सकते हैं कि उनका ऑलराउंडर को आप कैप्टन बना सकते हैं, जैसे मोहम्मद नबी हो गया, इनको आप वाइस कैप्टन बना सकते हैं अफगानिस्तान की तरफ से, तो ये आपका हो जाएगा। या फिर चाहें तो इंडिया की तरफ से ही वाइस कप्तान बनाना है तो आप हार्दिक पांड्या को बना सकते हैं, या फिर ये क्या बोलते हैं जसप्रीत बुमराह को बना सकते हैं। इससे ये होगा कि इधर का बॉलर है विकेट भी लेगा, क्योंकि बहुत अच्छा बॉलिंग कराते हैं और मजबूत टीम से भी हैं। तो इस तरीक़ा से अगर आप टीम बनाइएगा तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आपका जीएल में रैंक वन आना ज़रूरी है और जल्द ही जल्द आ जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।